सब्सक्राइब करिए जॉब लगी चैनल को और बेल आइकन को दवाए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ जॉबलगी.com में दोस्तों मैं आज आज आपको एक ऐसी गवर्मेंट नौकरी के बारे में बताना चाहती हूँ कि उसको आप अगर अपनी ट्रेड में स्पेशलाइज हैं यानि कि अगर आप कारपिंटर हैं या बैल्डिंग करते हैं या आप प्लंबर हैं तो आप इस नौकरी को पा सकते हैं. जिहां बिल्कुल यह जो मैं नौकरी की बात कर रही हूँ इसका नाम है Defense Research and Development Organization. जिहां बिल्कुल यह Defense Research and Development Organization की नौकरी है. तकरीवन 116 पोस्ट इसमें हैं रिलेटेड ट्रेड में. तो यहां पर जो नौकरीयां आई हैं बेसिकली मैं आपको बताना चाहूंगी इसके जो र अभी भी lockdown के ही period में हम हैं तो इस नौकरी के जो last date application form की है वो भड़ चुकी है. तो यह information मेरे लिए आपको देना बहुत जरूरी था कि अगर आप carpenter है, plumber है या फिर आप building करना आपको आती है, barber है अगर आप आप नाई है या फिर आप painter हैं तो आप इस नौकरी में apply कर स सकेंगे. सरकारी नौकरी है काफी सारे अच्छे जो इसमें salary है वो मिल रही है, दोनों ही महिलाए और पुरज यो है apply कर सकते हैं. तो आज इस नौकरी के बारे में मैं आपको दूगी सारी details की कैसे आप इस नौकरी के लिए apply कर सकेंगे. सबसे important बात इस नौकरी की ये है कि इसमें आपको कोई भी पैसे जबा नहीं करना. जैसे कि काफी सारे सरकारी exam होते हैं उसको form बढ़ने के लिए आपको 100 रुपे, 200 रुपे जो है वो बढ़ने होते हैं तब जाकर के आपका registration होता है. तो इस vacancy के लिए एक भी रुपया आपका charge नहीं हो रहा है. सबसे पहली कि आप पेंटर हैं. अगर आप प्लमबर हैं तो उस चीज का भी आपके Pास certificate होना चाहिए. या अगर आप बार बहर हैं तो उस चीज का भी आपके Pास certificate होना चाहिए. अगर आपके Pास certificate है तो आप इस नौकरी में instantly apply कर सकेंगे. सबस्तों एक और चीज मैं बताना चाहती तो आपका बहुत अच्छी बात नहीं है तो जैसे कि मैंने आपको बोला था Certificate आपकी related rate में NCVT का होना चाहिए अगर आपके पास Certificator तो आप allow कर पाएंगे साथी साथ देखो Carpainter के लिए इसमें 2 नौकरी निकली हुई है Carpainter के लिए इसमें 23 नौकरी निकली है Plumber के लिए इसमें 5 नौकरी निकली है Tuner के लिए इसमें 20 नौकरी निकली है Welder के लिए इसमें 2 नौकरी निकली है Fitter के लिए इसमें 11 नौकरी निकली है तो टोटल 116 नौकरी है 16 पदो के लिए ये vacancy आई है बहुत बड़ी विकिंसी है आप सभी के लिए जादा qualification नहीं मांगे गई salary की अगर हम बात करें तो देखें दोस्तों ये defense से related नौकरी है trainee की ये नौकरी है तो इसमें जो starting salary आपकी होगी ये लगबग 25,000 के आसपास होगी ही होगी साथी में आपकी पास जो benefit रहते हैं वो तो अलग ही आपको मिलेंगे for example आपको PF मिलेगा provident fund आपको insurance मिलेगा 50,000,000 तक का in case अगर कोई दुरगटना होती है तो 50,000,000 रुपे आपकी family को दिये जाएंगे साथी साथ आपके लिए canteen जो होती है वो free होती है बहुत सारे benefit होते है defense services को join करने के so basically यहाँ पर भी आपको वो सारे benefit जो है वो मिलेंगे so guys यह अच्छी एक नौकरी है सरकारी नौकरी है अगर आप इसमें apply करना चाते हैं मेरा फर्स था आपको बताना मैंने आपको बताया है काफी अच्छी वेकेंसी है lockdown के time पर private sector में आप apply ही नहीं कर सकते तो इसी लिए मैंने सोचा कि यह एक ऐसी नौकरी लेकर के आती हूँ जो की free of cost registration जिसके हो रहे हैं काफी तादार में वेकेंसी है तो यह आप लोगों के लिए जानना बहुत जरूरी था तो मैंने आप सभी के लिए यह जो वीडियो है वो लेकर के आई है so guys मिलते हैं अगली वीडियो में अगली वीडियो में फिर से एक और नहीं वेकेंसी तब तक के लिए thank you so much and bye bye